हेलो एवरीवान विल्कम बैक तो माई चैनल दीप स्टिचिं इन फेशिंग में आपका स्वागत है आज मैं इस साडी चे श्रग जेकेट वाला सूट बनाने वाली हूं यह जो साडी है दो पैटन में आप देख सकते हैं आधी वाइट है और आधी इस टाइप की इसमें लेस लगी हूई इसे में निकाल दूँगी उसके बाद हम सूट बनाने वाले हैं अब जो है हमारी साडी यह दो कलर में इसलिए दोनों पार्ट को में अलग कर दूँगी वाइट पार्ट अलग कर दूँगी तो पहले में अपना मेजर्मेंट बता देती हूं हमारे चेस्ट जो उसके बाद जो कमर है हमारी 26 है 26 में भी 3 अड़ करेंगे तो 29 आएगा 29 का भी हाफ कर लेंगे हम तो साड़े साथ आ जाएगा हिपस हैं हमारे 34 उसमें भी 3 इंच एड़ करना है तो हमारे 37 आ जाएंगे 37 का हाफ होगा हमारा साड़े जो हमारे चेस्ट कमर और हिपस तीनों के लाट यह कुळा है उस-को यह मेरा आदिसाड़ी का इस से में चैकट बनाने वाली हूं और यह वाला कपड़ा зах donne कि बनाने वाली हूं एक ही cutting दिखाऊंगे उसके बाद में इन दोनों पर रखते थोड़े और एक्स्ट्रा cutting करूँगी इसी cutting से दोनों की cutting होगी तो आपको भी easy रहेगा उसे बनाना इस तरीके से में बनाने वाली हो तो चलिए हम बनाना इस्टार्ट करते हैं तो पहले हम पेपर पर कटिंग करने वादि हैं उसकी बाद हम कपड़े पर कटिंग करेंगी क्योंकि पूरा कपड़ा केमरे में नहीं आए इसलिए तो लेंते हैं हमारी 45 इंच कुर्ती की, चुर्कि इस पेपर में भी नहीं आ रही है, मैं आपको कपड़े में पूरा समझा दूँगी, उसके बाद जो हमारे शोर्डर जो है 7 इंच हैं, तो हम यहां से 7 पे निशान लगा लेंगे, और हमारी आर्मूल जो है 6 इंच, उसके ब हमारी कमर का निशान है, वह हमारे 4.5 इंच पे आएगा, और जो हिप्स का निशान होता है, वो इसमें जरुर्वत तो नहीं रही कि, पर मैं बनाती हूं, इसमें समझा दूँगे आपको, वो 5 इंच कमर के निशान से 5 इंच नीचे हिप्स का हमारा निशान आता है, उसके वालें तीनों लाइन को हमें एकड़म सीधर ड्रो कर लेना है अब जो हमारे चैप्स ट्राया थे 9 इंच पर और हमारी कमर जो आई थी साड़े साथ इंच जो मैंने आपको मेजर्मेंट समझाया था उसी के हिसाफ से जो हमारे इप्स का निशाना था जाड़े 9 इंच पर इस तरीके से अब जो हमारा गला जो हम थ्री इंच की चोड़ाई लेंगे गले की जो हमारा फ्रेंट गला होगा वह सिक्स इंच होगा कुल्टी का इस तरीके से यहां पर भी हम गले को शेप दे देंगे यहां से हम इसका हाफ लेके हम यहां से भी आँहोल का शेप दे दी इस तरीके से इसके बाद जो हमें इन तीनों पॉइंट्स को मिला देना है तीनों पॉइंट्स मिलाने के बाद हमें यह के किंज का मार्जिन ले लेना है जिलाई के लिए यह मारी बैक साइड के आनहोंос जो निशान ही बाझे बाजूक और इससे हाफ इंचे अंदर की तरव जो हमारी फ्रॉंसाइड का हुझार्ध से और जो है हम और यह मैंने इसने बैक साइड का हुझा है enda इसके बाद यहां से हमें यह लाइन कुर्टी बनानी है इसलिए एकदम सीधा इस टाइप से हमें जो लाइन ड्रॉ करनी है वो मैं आपको कपड़े पे समझा दूंगी अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं पहले हमने जो बैक पार्ट का गला और आम होल का निशान लगाया है उसी की कटिंग करेंगे उसी के साथ हम इसकी कटिंग कर लेंगे उसके बाद पेपर को बीच में से कट करने के बाद हम फ्रेंट साइट की आम होल और गले की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से इसी पेपर मे मैंने आगे के और पीछे के दोनों पार्ट की कटिंग कर ली है देखिए अब जो है ये वाइट वाला पार्ट है हमारी साड़ी का जो मैंने दो पार्ट में कट की थी ये डायमेटर कपड़ा है और जो इसे ये डायमेटर कपड़ा है इसे मैंने फोल्ड कर दिया है फोल्ड क तो इस तरही इधर इसका जो इधर इसकी फोल्डेट साइड है और इधर हमारा नैक आएगा उधर और इसकी जो है ओपन साइड है आप देख सकते उसके बाद जो लेंध हमारी पूरी पेपर में कवर नहीं हो रही थी और केमरा में भी इसलिए मैंने जो इसकी लेंध है 45 इसकी बाद जो हमारी हिप्स की लाइनिंग है इससे में ने इंच टेप रखी और हमें ए लाइन शेप देना इस तरीके से क्योंकि इसमें में बनाती तो दिखाई नहीं देता है इसलिए मैंने इंच टेप रखके आपको समझाए वहां से हमें सीधी कटिंग करना है इंच जहां रखी और उसके बाद जैसा हमने ड्रॉप बनाया है सेम उसी टाइप से यह पहले मैंने बैक पार्ट रखा है उसके बाद में फ्रेंट पार्ट रखके कटिंग करने वाली हूं पहले हम ऐसे इसकी कटिंग कर लेंगे फिर एक लेयर हटा लेंगे फिर हम फ्रेंट पा अब जो इसकी एक लेयर फोर लेयर कपड़ा था हमारा ये तो हमें जो बैक पार्ट है इसमें से निकाल लेना है और एक अब जो हमारे दो पार्ट थे उसमें से एक निकाल लिया है हमने बैक पार्ट अब हम फ्रेंट पार्ट के गले और आर्मोल की कटिंग कर लेते हैं दिखिए हमारी कुर्ती की A-line की cutting हो चesz्zen है कटिंग हूने के पाद इस टाइप से दिखाई दे रही है है यह ज़ो है यह जो है यह जो है उपर ख़़ा हुआ है न इसी तरीके मना रही है करना है कि शारी क बना रही है सेम सिरीके के ज़ेक से हमें क seriously तो सेम उसी टाइप से कट करना है इसे भी जिस तरीके से हमने कुर्ती को कट किया था उसी तरीके से हमें इसे भी कट करना है पहले हम बैक पार्ट कट करेंगे फिर एक पार्ट निकालने के बाद फ्रेंट पार्ट करेंगे उसी तरीके से हमें इसकी भी कटिंग कर लेनी है द रखना जाहें जिखी इस तरीके से में फ्रेंट्न नहीं के चुड़ क्यों जाहें कर देंगे इसके बाद आर्म होल में भी हाफ इंच गोलाई दे के फिर कटिंग कर देंगे क्योंकि जैकेट इसलिए इसको हमें बीच में से भी कट करना है क्योंकि सामने से खुली रहेगी दीखिए उसके बाद जो नॉर्मल हमारी लॉंग स्लीव जाती है मैंने लैंथ जो र रखिए वह मेरा है नाइन इंच तो उसका हमें फोर्थ कर लेना है तो हमारा आरा है दो इंच एक पाओ तो मैं यहां से धाई इंच पे निशान लगा लूँगी जहां तक मेरी स्लिवस धाई इंच पे आती है यह मैंने फोर लेयर कपड़ा लिया है आपको में दिखा देत और यहां से हम धाई इंच पे जहां तकाता हमारा वहा निशान लगा लेंगे और फिर हमें जितनी लंबी यहां से हमारी स्लिवस में चाहिए उतनी लंबाई हम लैन्थिस की ले लेंगे मैं यहां ले रही हूं 6 इंच यहां से भी हम 6 पे निशान लगाएंगे और यहां से के लिए हम सिक्स पे ही निशान अब हम कट कर लेते हैं यहां से हलकी सी हमें इसमें गोलाई दे के कट करना है इसी तरीके से यहां से भी हमें कट कर देना है देखें इस तरीके से हमें इसमें से अटेच कर देना है हम जो इस स्लीज में थ्री लेयर लगाने वाले हैं यह वड़ी वाली है फिर हम इससे छोटी लगाएंगे फिर उससे छोटी तो इसके बीच वाली जो लेयर में बनाने वाली हूँ वाइट से बनाने वाली हूँ तो हम इसे ये भी हमारा four layer कपड़ा इसे भी हम इसी तरीके से cut करेंगे जिस तरीके से हमने इससे पहले cut की थी sleeves और सिर्फ इसमें इतना फर्क रहेगा कि हमें इसकी land थोड़ी कम रखने इसकी six inch रखने थी इसकी फोर रखेंगे हम और उसके बाद एक और उससे छोटी वाली एक और इसी टाइप से cut कर लेंगे दीखिए अब जो हमने इसके अस्तर के भी cutting कर लिए अस्तर का गला नहीं cut किया हमने अब हम यहां से इसमें यहां सलाई लगा देंगे इससे हमने कपड़े को उल्टा रखा है इदर इसकी सीधी साइड है और इदर जो है किया था उसे हम कट कर देंगे उसके बाद जो है हम इसमें गले में और आर्म होल में चोटे-चोटे कर्ट लगा देंगे सिलाई पहले तक ताकि हमें पलटें से तो अच्छे से फिनिशिंग आ जाए अब हम इसे पलट देंगे और इसके बाद इसके उपर से हम पूरे में आर पार्ट और बेक्ट पार्ट का दोनों की आर्मॉल और गला गले को göz Go इंगे आप सिर्फोर्ड गलड के बनाया है क्योंकि हमने से नहीं लगानी Всё को तो आप जड़ोत नहीं रहे गी अवाप्यान य स्थम्हें नाया नहीं इस तरीके से हमने यह दोनों शोल्डर जोइन कर लिए हैं शोल्डर जोइन करने के बाद हमें साइट से दोनों तरफ जो है नीचे तक सिलाई लगा देना है मेंदा देखे इस तरीके से हमारी कुर्ती बन के तियार हो गई आपको नीचे से गोलाई देनी है जैसा आपको रखना है सीधा इस्ट्रेट रखना है गोलाई देनी इस तरीके से आप कट कर लें और सिलाई लगा दें दिखिए हमारी ये जेकेट है और ये उपर का फ्रेंट पार्ट है और नेजी का बैक पार्ट है इसका और ये इसके शोल्डर है इसे इन दोनों शोल्डर को हमें जो है जोईन्ट कर लेना है यहां से यहां तक सिलाई लगा देनी है इसके बाद हमें जो है हमने shoulder joint कर लिये हैं इसके इस तरीके से हमें जो ही ये cross party cut कर लेनी है और ये गला जो है हमारा इसमें double fold करते हुए पीछे से लेके आगे तक पूरे गले से लेके नीचे तक हमें अब जो हमने स्लीव के तीन पार्ट कट किये थे बड़ा फिर छोटा फिर उससे चुटा इन तीनों को रखने के बाद इनके उपर हमें सिलाई लगा देनी है अब आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी कटिंग ठीक से निए उचे नीचे दिखाएं दे रही तो जब हम इसमें फिक को करेंगे तो यह बराबर हो जाएगी उसमें उसके बाद जो है हमारी जो यह स्लीव से इसका हम सेंटर ले लेंगे और उसमें कट लगा देंगे और जो वाली स्लीव से इसमें भी हम बीच सेंटर में कट लगा देंगे और बीच से ही हम इन दोनों को जोइंट करेंगे और बीच में थोड़ी-थोड़ी से छोटी-छोटी से फ्रिल सल से लगा देंगे हम इसमें अब जो हमने दोनों स्लिव्स बना लिए अब हमाएं स्लिव्स के सेंटर में कट लगा देना है और उसके बाद जो इसका सूल्डर का सेंटर है दोनों को जॉइंट करके स्लिव्स को लगा देना है दोनों स्लिव्स अटेज करने के बाद साइट से इसलिव्स से होते हुए हमें पूरे नीचे तक सिलाई लगा देनी है उसके बाद नीचे से भी हमें इसे फोल्ड कर देना है तो देखे इस तरीके से हमारी एलाइन ये कुर्ती बनी है और इस तरीके से हमारी जैकेट बनी है अब हमें इसमें डोरी लगाना है तो हम लटकन बना लेते हैं उसके बाद हमें एक डूरी हमने एक डूरी ले लिए और चार बराबर साइज के चार कलर के हमने कपड़े कर लिए जो कपड़े हमारी श्रग में है लॉग जैकेट में वही कलर हमने लिए है उसके बाद सबसे पहले हम ग्रीन वाला इसकरने वाले उसे डबल फोल्ड करने के बाद ट्रेंगल बनाने के बाद उसे इस तरीके से हम डोरी रखेंगे और इस तरीके से इसे जो है फोल्ड करके इस तरीके से हम इसमें सलाई लगा देंगे इसी टाइप से हमें जो ये तीनों कलर के कपड़े हैं हमें एक के उपर एक रखके फोल्ड कर लेना है इस तरीके से हमें ये हमारी लटकन बना लेना है दोनों लटकन बना लेना है इस डोरी को जकेट में हमें अटेज कर देना है हमारा सूट बन के त्यार हो गया है बहुत ही ब्यूटिफुल सूट बन के त्यार हुआ है हमारा हमारी लॉंग स्टॉट भी बहुत ब्यूटिफुल बनी इसलिए उस भी बहुत अच्छी बनी है इस तरीके से आप भी सूट बना सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है पाहनने के बाद आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल कार् här, के टाई दो तो सबस्क्राइब का के बाद लगता है नहीं हो है धिता है, क्ना सबस्वेस, गयाईकन को ज़ुत है है, जहीं हो स्लाचण को ब ehikヤारे है यह China II